और वो पैसा कभी वापस भी नहीं करना। और उस पैसे से आप कंपनी की ग्रोथ कैसे, दो हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये जो आपने एक्स्ट्रा प्रीमियम कमाया है ना, उस पर आपको टैक्स भी नहीं देना। आपकी कंपनी की दस करोड़ रुपए की, आपको जरूरी नहीं कि बिजनेस को चलाने के लिए केवल पूंजी की जरूरत।
This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India.
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, इसीलिए मैं अपने बिजनेस से सेपरेट टाइम निकालकर आप लोगों के लिए बिजनेस वीडियोस बनाता हूं ताकि आप उसका लाभ अपने बिजनेस में ले सकें। आज हम बात करेंगे seven ways to get funding in a private limited company. बहुत सारे लोग अपने बिजनेस में ना अपनी कंपनी को प्राइवेट लिमिटेड तो बना लेते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता होता कि किस तरह से अपने बिजनेस में Funding को लाया जाए और Funding के सहारे अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जाया जाए। आज जो बात मैं आपको बताने वाला हूं उसमें सबसे लास्ट में मैं आपको एक मेथड ऐसा बताऊंगा जिसमें आप अपनी कंपनी की वैल्यूएशन सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ करोड़ तक कर सकते हैं और वैल्यूएशन कराने के बाद, ऑथराइज्ड वैल्यूएशन कराने के बाद आप अपनी कंपनी में दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट और इक्विटी देकर आसानी से दस बीस करोड़ से लेकर चालीस पचास करोड़ रुपए तक इकट्ठा कर सकते हैं। और वो पैसे कभी आपको वापस भी नहीं देने, उस पर कोई इंटरेस्ट भी नहीं देना। वो पैसा तो आपकी कंपनी का पैसा होगा जिससे आप बिजनेस को तेजी से आगे बढ़ाएंगे। और यदि प्रॉफिट होता है तो प्रॉफिट का शेयर शेयर होल्डर को देंगे, और यदि लॉस भी हो जाता है तो भी आपको उसकी भरपाई किसी व्यक्ति को करके देनी नहीं है, और वो पैसा आपको लॉकिंग पीरियड बहुत लंबे समय के लिए मिलने वाला है। लेकिन इस वीडियो को ध्यान से समझिएगा, क्योंकि बहुत सारे स्टेप्स अगर आप स्किप करके देखेंगे तो आज का वीडियो आपके लिए वेस्ट हो जाने वाला है। अगर सच में आप बिजनेस को एक्सपोनेंशियल ग्रोथ तक ले जाने के लिए Funding कैसे ली जाए ये देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो ध्यान से इस वीडियो को देखिए। देखिए दोस्तों, बिजनेस को ग्रो करने के लिए ना कैपिटल जो होती है वो सबसे बड़ा फैक्टर होती है किसी भी बिजनेस की बैकबोन के रूप में। मतलब अगर आपके पास बिजनेस में लैक ऑफ कैपिटल हो जाए ना, पूंजी का अभाव हो जाए, तो बहुत सारे बिजनेसेस डूब जाते हैं। बहुत सारे बिजनेस का सबसे बेसिक स्टेप डूबने का जो रहा है ना, वो लैक ऑफ कैपिटल रहा है। पूंजी के अभाव में बड़े से बड़े बिजनेस फेल हो जाते हैं। आज हम बात करते हैं कि किस किस तरह से हम आसानी से अपने बिजनेस में, अपने प्रोजेक्ट में, अपने बिजनेस प्लान में या प्रपोज्ड प्लान को दिखाकर आसानी से Funding ले सकते हैं, जिसमें बहुत सारे ट्रेडिशनल मेथड भी हैं और एडवांस मेथड भी हैं। ध्यान से इस वीडियो को देखना। सबसे पहला जो मेथड है वो है बैंकिंग फाइनेंस। हम बैंक से अपने बिजनेस के लिए, अपनी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के लिए फाइनेंस ले सकते हैं। और आप जानते हैं कि लोग प्राइवेट लिमिटेड कंपनी इसलिए बनाते हैं ताकि उनकी लाइबिलिटी लिमिटेड हो। जो प्राइवेट लिमिटेड शब्द है ना, उसमें प्राइवेट का मतलब है आप लोग और लिमिटेड मतलब लिमिटेड लाइबिलिटी। आपकी जो देनदारी है वो निश्चित है, मतलब जितनी आपकी कंपनी की वैल्यूएशन है, अगर आपको लॉस हो भी जाता है तो जितने के शेयर हैं उतना ही पैसा रिकवर किया जा सकता है। जैसे मान लेते हैं आपकी कंपनी की दस करोड़ रुपए की इक्विटी की वैल्यू है। तो 10 करोड़ से ज़्यादा की वैल्यूएशन आपसे कोई चार्ज नहीं कर सकता अगर आपकी कंपनी बैंकरप्ट हो जाती है या डूब जाती है। आपकी एसेट्स को लिक्विडेट करके 10 करोड़ रुपए ही वसूल किए जा सकते हैं। आपकी पर्सनल एसेट, पर्सनल चीज़ों को उसमें शामिल नहीं किया जाता। तो सबसे पहला है बैंकिंग फाइनेंस। अब बैंक किस किस तरह से फाइनेंस करता है? सबसे पहले बिजनेस प्रोजेक्ट के लिए अगर आपके पास कोई वायबल बिजनेस प्रोजेक्ट है तो आपको बैंक फाइनेंस कर सकता है। यहाँ ज़रूरी है कि वो प्रोजेक्शन जो है उसमें आपको पैसा किस लिए चाहिए, वर्किंग कैपिटल के लिए चाहिए बिजनेस को चलाने के लिए, या प्लांट एंड मशीनरी को सेट करने के लिए चाहिए। तो तीनों तरह से, तीनों तरह के प्रोजेक्ट्स पर बैंक आपको Funding करता है। अब ये क्या क्या हो सकते हैं? टर्म लोन, मतलब आपको एक लिमिटेड टर्म के लिए, 3 महीने के लिए, 6 महीने के लिए, 1 साल के लिए, 3 साल के लिए, 5 साल के लिए, 10 साल के लिए आपको टर्म लोन लिया हुआ है। वर्किंग कैपिटल लोन, बिजनेस को के ऑपरेशंस को रन करने के लिए आपको कैपिटल की ज़रूरत है, तो आप वर्किंग कैपिटल लोन ले सकते हैं। बैंक गारंटी, अब ये भी एक नया फैक्टर है एक तरह से लोन का या फाइनेंसिंग का। आप मान लीजिए किसी वेंडर के लिए माल बना रहे हैं और आपके पास माल खरीदने के लिए, रॉ मटेरियल खरीदने के लिए पैसा नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप बैंक से गारंटी करा सकते हैं कि ठीक है आप मुझे मटेरियल दे दीजिए, और बैंक आपको एक गारंटी दे रहा है कि अगर हम आपको पैसा नहीं देंगे तो बैंक पैसा देगा, और जैसे ही मेरा मटेरियल सेल होता है, मेरे बायर से मुझे पेमेंट रिकवर होती है, वो पैसा मैं आपको चुका दूंगा, और उसके एवज में बैंक की गारंटी आपके पास है। दूसरा, लेटर ऑफ क्रेडिट। कई बार क्या होता है कि बहुत सारे लोग मटेरियल जो होता है ना उनको उधार में मिल जाता है, लेकिन कोई भी व्यक्ति आपको उधार देने के लिए तैयार नहीं है, तो इस केस में बैंक एक लेटर ऑफ क्रेडिट इशू कर देता है आपको कि भाई इतना माल आप आसानी से उधार ले सकते हैं। उसके अलावा कैश क्रेडिट, बहुत सारे रूटीन खर्चों को पूरा करने के लिए बैंक आपको लोन दे देता है। बैंक ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी, मतलब मान लीजिए आपके बैंक अकाउंट में 10 लाख रुपए का बैलेंस है, लेकिन आपको पेमेंट करनी है वो 12 लाख है, 15 लाख है, 18 लाख है, तो बैंक आपको ओडी ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी देता है जिसमें आप एक्स्ट्रा पैसे जितने आपके डिपॉजिट है उससे ज़्यादा निकाल सकें। ये भी एक तरह का टर्म लोन हो जाता है, ठीक है ना। ट्रेड क्रेडिट और बायर्स क्रेडिट, आप ट्रेड करने के लिए माल उधार लेते हैं तो उधार लेने के लिए गारंटी बैंक दे देता है, और ट्रेड क्रेडिट कहते हैं। तो ये वो तरीके हैं जहाँ पे आप बैंकिंग फाइनेंस के जरिए आसानी से पैसा ले सकते हैं। इसके अलावा अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी हैं जो आपके बिजनेस प्लान को, प्रोजेक्ट को, वर्किंग कैपिटल के लिए, प्लांट के लिए, मशीनरी के लिए, आपके बिजनेस के रूटीन खर्चे के लिए पैसे देते हैं। और एनबीएफसी कौन से होते हैं? NBFC, non banking finance corporations. ये वो इंस्टीट्यूशंस होते हैं जिनको पता है कि आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं है, लेकिन आपका वायबल बिजनेस है, आपका बिजनेस सेटअप बहुत अच्छा है, तो बिजनेस की वायबिलिटी को देखकर वो लोन दे देते हैं, क्योंकि कई बार डॉक्यूमेंटेशन ना होने की वजह से बैंक आपको लोन नहीं देता है। इसीलिए आप एनबीएफसी से भी लोन ले सकते हैं। इसके अलावा आप स्वेट इक्विटी शेयर कर सकते हैं। अब स्वेट ऑफ इक्विटी शेयर क्या है?
देखिए, आपको ज़रूरी नहीं कि बिजनेस को चलाने के लिए केवल पूंजी की ज़रूरत है, आपको बिजनेस को चलाने के लिए लोगों की भी ज़रूरत होती है। अब लोग, क्योंकि आपको उनको सैलरी पे करनी है और आपके पास इतनी कैपेबिलिटी नहीं कि आप टाइम टू टाइम उनको सैलरी पे कर सके, तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपनी इक्विटी को स्वेट कर सकते हैं in terms of in lieu of services. जैसे आपका डिजाइनर है, आपने उसको शेयर इशू कर दिए तो रेशियो ऑफ प्रॉफिट में से उसको कुछ शेयर हम पे करेंगे और कुछ नॉर्मल या नॉमिनल सैलरी भी उसको पे कर देंगे। डिज़ाइनर है, आपका परचेज मैनेजर है, आपका स्टॉक मैनेजर है, आपकी कंपनी में जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं, आप एम्प्लॉयज़ को अपनी कंपनी के शेयर डाइल्यूट कर सकते हैं। जैसे कोई नया startup होता है ना, तो उसके पास काम करने के लिए लोगों की भी कमी होती है और पैसे की भी कमी होती है, तो वो क्या करते हैं, स्वेट ऑफ इक्विटी कर देते हैं, अपनी कंपनी के लोगों को पार्टनर बना लेते हैं अलग अलग तरीके के, जो परचेज कर सकता है, प्रोडक्शन कर सकता है, सेल्स कर सकता है, मार्केटिंग कर सकता है, अलग अलग लोगों को अपनी कंपनी के पार्टनर बना के उनको थोड़ी थोड़ी इक्विटी दे देते हैं, शेयर्स दे देते हैं और एक तरह से कंपनी में साझेदार बना लेते हैं। तो ये भी एक तरीका है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि बिज़नेस को चलाने के लिए आपको कैपिटल की ज़रूरत पड़े, आपको बिजनेस चलाने के लिए वर्किंग एम्प्लॉयज़, वर्किंग हैंड्स की भी ज़रूरत पड़ सकती है, वो भी एक तरह से आपके सपोर्टिंग नेटवर्क में आपके साथ काम करते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है एंजल इन्वेस्टर। अभी एंजल इन्वेस्टर क्या होता है, बहुत सारे लोग क्या होते हैं, उनकी जो नेटवर्थ है ना वो बहुत बड़ी होती है, मतलब आपकी कंपनी की वैल्यूएशन बहुत छोटी हो सकती है लेकिन उनकी नेटवर्थ बड़ी होती है। वो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स टाइप के लोग होते हैं, उनको लगता है कि यार ये जो बंदा काम कर रहा है ना, इसके काम करने के तरीके में दम है, इसके प्रोडक्ट में दम है, इसके प्लान में दम है और इसके अंदर वो कैपेबिलिटी की अच्छा काम कर सकता है। तो आप उनको अपने बिजनेस का पूरा प्रपोज्ड प्लान दिखाकर कि वर्तमान में मेरे बिजनेस का ये लेवल है और अभी मैं इतना काम कर रहा हूँ, अगर मुझे पैसे मिल जाएं तो मैं यहाँ यहाँ इन्वेस्ट कर दूंगा और उसके बाद मैं अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जाऊंगा। तो वो एंजल इन्वेस्टर आपकी कंपनी में पैसा इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो जाता है। वो क्या देखता है, आपकी करंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या है, आज आप किस लेवल पर खड़े हैं, आपके फ्यूचर की ग्रोथ पॉसिबिलिटी क्या है, भविष्य में आपका बिजनेस कहाँ पहुंच सकता है और आपके बिजनेस का प्लान क्या है। और अगर वो एंजल इन्वेस्टर अपनी इक्विटी को बेचना चाहे तो आपके पास एग्जिट प्लान की क्या स्ट्रेटेजी है, वाइबल प्लान क्या है, ताकि वो अपने शेयर को बेचकर आगे निकल जाए। और ज़्यादातर एंजल इन्वेस्टर इसलिए पैसा इन्वेस्ट करते हैं ताकि वो जैसे ही कंपनी की वैल्यूएशन बड़ी हो वो अपनी स्टेक किसी और को बेचे और ज़्यादा प्रॉफिट कमा के वो भी कंपनी से एग्जिट हो जाएं। तो एंजल इन्वेस्टर्स को आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। एंजल इन्वेस्टर मिलते कहाँ हैं? आज हर वो व्यक्ति जो आपकी कंपनी में पैसा लगा सकता है और जिसके पास पैसे की भरमार है, मतलब जिसकी नेटवर्थ बहुत बड़ी है, वो हर व्यक्ति एंजल इन्वेस्टर है। ज़रूरत है उसको पिच करने की। ऐसा नहीं है कि आप, आप Funding इवेंट में जाएंगे वहीं पर पिच कर सकते हैं। आपके फ्रेंड सर्कल में, आपके रिलेशन में, आपके नोन पर्सन में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नए नए बिजनेस की अपॉर्चुनिटी को ढूंढते हैं। वो सभी लोग एंजल इन्वेस्टर होते हैं। ज़रूरत है तो केवल उनको सही तरीके से पिच करने की, अपना बिजनेस प्लान समझाने की। जैसे हम किसी को पार्टनर बनाते हैं ना, तो उसके लिए भी हम यही करते हैं, अपना बिजनेस का प्लान समझाते हैं।
तो एंजल इन्वेस्टर्स के साथ हम काम कर सकते हैं। वेंचर कैपिटलिस्ट भी एंजल इन्वेस्टर्स की तरह ही होते हैं, जहां पर आप startup अगर आप कर रहे हैं किसी बिजनेस का तो Funding के लिए उनको अप्रोच कर सकते हैं। बिजनेस प्लान और उसकी ग्रोथ दिखाकर आप वेंचर कैपिटलिस्ट से भी फंड रेज कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताने वाला हूं वो क्या है, प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट। अब प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट क्या होता है? देखिए, एंजल इन्वेस्टर हो सकता है आपके बिजनेस प्लान में इन्वेस्ट ना करे, उसको आपको आपका प्लान ही समझ में नहीं आया, आपका वेंचर कैपिटलिस्ट इन्वेस्ट नहीं कर रहा, बैंक आपको लोन नहीं दे रहा है या आपको Funding नहीं कर रहा है, एनबीएफसी कर सकता है। लेकिन एक तरीका और भी है, वो लोग जो आपके साथ पहले से काम कर रहे हैं, उन्हें पता है कि ये कंपनी फास्टेस्ट ग्रोइंग कंपनी है, या इसके बिजनेस प्लान में दम है, या इसके लीडर में वो लीडरशिप क्वालिटी है जो बिजनेस को डेवलप कर लेगा। तो ऐसे में आप प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट कर सकते हैं अपनी कंपनी के शेयर की। एक ज़्यादातर हम लोग जो कंपनी बनाते हैं उसमें एक लाख की हमारी इक्विटी कैपिटल होती है और एक रुपये का या दस रुपये का शेयर होता है। तो कहने का मतलब दस रुपये के हिसाब से दस हज़ार नंबर ऑफ शेयर होते हैं या एक रुपये के हिसाब से एक लाख शेयर हमारे पास होते हैं। हमें क्या करना है, कंपनी एक्ट है एक section 62 sub section rule number 13 company rule number 2014 के अंतर्गत यह भी एक नया सेक्शन आया है। उसमें ये बताया है कि कोई भी पर्सन अपनी कंपनी की इक्विटी उन लोगों को दे सकता है जो लोग उनके सर्कल में, उनके बिजनेस रिलेशन में है। एनी पर्सन और group of person close to the company, जैसे आपके डेटर्स जो आपको पैसा उधार देते हैं, आपके क्रेडिटर जिनसे आपको पैसा, जिनको आपको पैसा पे करना है, आपके वेंडर्स जो आपको मटेरियल सप्लायर देते हैं, आपके सप्लायर जो आपको माल देते हैं, है ना, या आपके परमानेंट बायर्स। आप इन लोगों को अपना बिजनेस का प्लान बताएं। जैसे हम भी अपनी कंपनी में अपने एग्जिस्टिंग क्लाइंट्स को, अपने सप्लायर्स को, अपने वेंडर्स को, सबको अपना बिजनेस प्लान बताते हैं और उनको अपनी कंपनी में शेयर होल्डर बना लेते हैं, जिससे उनका कंपनी के प्रति लगाव भी हो जाता है और उनको पता है कंपनी ग्रो होगी तो वो भी ग्रो होंगे। इसीलिए वो आपके फेवरेबल ऐसे लोग बन जाते हैं जो आपकी कंपनी की ग्रोथ में आपको मदद करते हैं। तो प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट आप कर सकते हैं। आप अपनी कंपनी के कुछ शेयर, जैसे 100 share, 200 share, 500 share, 1000 share, 10,000 share, आपको लगता है कौन व्यक्ति कितनी वैल्यूएशन पे कितने शेयर खरीद सकता है, क्योंकि ज़्यादातर हिंदुस्तान में देखा गया है कंपनी की जो कैपिटल वैल्यू है, जो इक्विटी वैल्यू है, वो कुछ भी हो, एक लाख शेयर है, दस रुपये का एक शेयर है, दस लाख की कंपनी की वैल्यू है, पर एक्चुअल में उसकी वैल्यूएशन करोड़ों में हो जाती है। तो इसीलिए वो लोग जानते हैं कि ऑन डॉक्यूमेंट्स आपकी कंपनी की वैल्यू कम है पर एक्चुअल वैल्यू ज़्यादा है, इसीलिए वो आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ ना, वो ऐसा तरीका है जिसमें आपको अपनी कंपनी की वैल्यूएशन ऑथराइज या लीगल तरीके से अपनी कंपनी की वैल्यूएशन क्रिएट करनी है, और वैल्यूएशन क्रिएट करने के बाद वो शेयर प्रीमियम वैल्यू पर, मतलब दस रुपये का जो आपका एक शेयर है उसको प्रीमियम वैल्यू पर लोगों को अलॉट करना है, और अलॉट करने के बाद वो फंड रेज करना है, और उस पर जो आपको प्रीमियम अमाउंट आपने चार्ज किया, सपोज दस रुपये का शेयर है, तीन हज़ार का आपने शेयर बेचा है, तो दो हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये जो आपने एक्स्ट्रा प्रीमियम कमाया है ना, उस पर आपको टैक्स भी नहीं देना। उसका तरीका क्या है, और वो पैसा कभी वापस भी नहीं करना, और उस पैसे से आप कंपनी की ग्रोथ कैसे करेंगे इसके बारे में आपको पूरा प्लान बनाना है। तो उसका तरीका क्या है, अलॉटमेंट ऑफ इक्विटी शेयर। आपकी कंपनी की वैल्यूएशन होनी है। उसका तरीका क्या है, सबसे पहला काम होगा आपके कंपनी का बिजनेस प्रोजेक्ट बनेगा, और बिजनेस प्रोजेक्ट में आपका प्रेजेंट प्रोजेक्ट, आपकी फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी, आपका फाइव ईयर का प्लान, आपका टेन ईयर का प्लान, आपका फिफ्टीन ईयर का प्लान बनेगा। और प्लान के हिसाब से कंपनी की वैल्यूएशन बनेगी। जैसे मान लीजिए आज आपकी कंपनी के एक लाख शेयर है और दस रुपये का एक शेयर है, इसके हिसाब से आपकी कंपनी की वैल्यू दस लाख रुपए हो गई। लेकिन आपकी कंपनी का जो अगले तीन साल का प्रोजेक्ट है उसमें आपकी जो ग्रोथ पॉसिबिलिटी है वो इतनी हो जानी है कि आपकी तीन साल बाद कंपनी की वैल्यूएशन पाँच करोड़ हो जाएगी, और अगले उसके अगले दो साल बाद आपकी कंपनी की वैल्यू दस करोड़ रुपए हो जाएगी, और उसके दस साल बाद आपकी कंपनी की वैल्यू सौ करोड़ रुपए हो जाएगी। आपको लगेगा ऐसा कैसे संभव है? ये डिपेंड करता है कि वर्तमान में आपकी स्थिति पर और कितनी ग्रोथ पॉसिबिलिटी आपके पास है, उसके आधार पर आपकी कंपनी की वैल्यूएशन होगी। पर इसको सर्टिफाइड कौन करेगा? आपने तो कह दिया मेरी कंपनी की वैल्यूएशन सौ करोड़ हो जाएगी, पर आपके कहने से वैल्यूएशन सौ करोड़ नहीं होगी ना। कोई ना कोई ऑथराइज्ड ऑर्गेनाइजेशन या कोई रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनाइजेशन इसको ऑथराइज करेगी कि हाँ आपकी जो कंपनी की वैल्यूएशन है वो इतनी हो सकती है। वो क्या है, आपकी कंपनी की वैल्यूएशन कौन करेगा? मर्चेंट बैंकर। आपको मर्चेंट बैंकर बताएगा कि आपने जो कंपनी का प्लान बनाया है वो वाइबल प्लान प्लान है, उस प्लान को वो सर्टिफाइड करेगा, तो पता लगेगा आपकी कंपनी के भविष्य में इतनी वैल्यू होने वाली है। और अगर आपकी कंपनी की वैल्यू तीन हज़ार करोड़ रुपए की है तो उसका अगर आप दस परसेंट तो आप तीन सौ करोड़, या मैं कहता हूं आपकी कंपनी की वैल्यू तीन सौ करोड़ रुपए है तो उसका दस परसेंट मतलब तीस करोड़ रुपए आप प्राइवेट वेंडर्स से, प्राइवेट सप्लायर से, प्राइवेट लोगों से, प्राइवेट लोगों से वो पैसा अलॉटमेंट के जरिए ले सकते हैं। और यहाँ पर एक लिमिटेशन है कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में आप ओपन पब्लिक के पास नहीं जा सकते, पर आपके पास बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं। आप 200 शेयर होल्डर तक अपनी कंपनी के बना सकते हैं। ठीक है, तो उसका तरीका क्या है, आईबीबीआई एक ऑर्गेनाइजेशन है, Insolvency and Bankruptcy Board of India, ये आपकी कंपनी की वैल्यूएशन करेगा। और वैल्यूएशन के बाद जब आप लोगों को ऑफर करेंगे अपने शेयर, तो वो शेयर एनएसडीएल के जरिए उनके डीमैट अकाउंट में जाएंगे, ताकि उनको पता हो कि मैंने अगर पेमेंट दी है तो डीमैट अकाउंट में मेरे पास पैसा आया है। और जितना प्रीमियम अमाउंट आपके पास आया है वो पैसा बिजनेस में ही यूज़ होगा। उसके लिए मर्चेंट बैंकर आपके जो बैंकिंग है उसको ऑथराइज करेगा कि हाँ ये पैसा बिजनेस में यूज़ होने वाला है, तो आपके पास थर्टी परसेंट टैक्स भी नहीं लगेगा। और उसके बाद allotment of share on premium value, दस रुपये का शेयर आप तीन हज़ार रुपये की वैल्यूएशन करा के फंड रेज कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपने दस रुपये का एक शेयर है और तीन हज़ार रुपये में उसको बेचा है, तो दो हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये आपने एक्स्ट्रा प्रीमियम चार्ज किया है, क्योंकि कंपनी की वैल्यूएशन मर्चेंट बैंकर ने सर्टिफाइड की है।
तो ये एक तरीका है जिससे आप बहुत आसानी से बिना किसी लोन के, बिना किसी लाइबिलिटी के आप आसानी से अपनी कंपनी के 200 शेयर होल्डर तक बना के उनसे प्रीमियम वैल्यू पर फंड रेज कर सकते हैं और उस फंड का इन्वेस्टमेंट आप बिजनेस की प्लानिंग पर, एग्जीक्यूशन पर, प्लांट एंड मशीनरी पर, मार्केटिंग पर, प्रमोशन पर, ब्रांडिंग पर, एक्सपेंशन पर लगा के अपने बिजनेस को नई वैल्यूएशन तक ले जा सकते हैं। दोस्तों, जो कंपनी कॉर्पोरेट के रूप में काम करती है वो इसी तरीके के इस्तेमाल करती है फार्मूला अपने बिजनेस को तेजी से डेवलप करने के लिए। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके पास एक प्रोफेशनल कंसल्टेंट हो, जो कंसल्टेंट आपको पूरा गाइड करे, आपकी पूरी प्लानिंग करे, मर्चेंट बैंकर से आपके प्रपोज्ड प्लान को सर्टिफाइड कराए और उसके बाद में फंड रेज करने में आपकी पूरी हेल्प करे। उसके लिए ज़रूरी है एक प्रोफेशनल कंसल्टेंट की। इससे रिलेटेड यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है ना, तो मैं यहाँ पर कमेंट बॉक्स में मेरी टीम का नंबर दे रहा हूँ, आप उनसे कॉल करो, बात करो, उनसे बात करो कि मुझे अपनी कंपनी की वैल्यूएशन करानी है, अपनी कंपनी के लिए फंड इकट्ठा करना है। हम आपको इसमें हेल्प करने वाले हैं और आपको पूरी Funding तक क्या-क्या स्टेप्स एंड मेथड्स फॉलो करने हैं वो पूरा गाइड करने वाले हैं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना होना फ्रेंड्स, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।